हलो गाइस कैसे हैं आप लोग गाइस आज की वीडियो है ये बहुत ही मशूर शक्सियत फिराग गोरकपुरी हो सकता है मैंने किसी और बुक के हिसाब से मैंने बताई हो लेकिन ये बुक है इस वक्त क्लास नाइन्थ की और ये फॉर्स टाइम ये वीडियो बना रहे हैं नव इनका नाम गरगुपती सहाई और फिराग तखलुस था शायरी उन्हें वरसे में मिली थी यानि के पैरेंट या बाब दादाओं से मिली थी और उनके वालिद मुझी गोरकपरशाद अबरत गोरकपुरी अपने वक्त के मशूर शायर थे तखल फिराग भी बच्पन ही से शेर कहने लगे और उन्होने नजम घजल रुबाईव ऒगरा शेरी शायरी असनाफ में तब आसमाईी की तब आदब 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 तिबाजमाई का मतलब यह है कि कोशिश की है ना अच्छी कोशिश की उनका शुमार यानि उनकी गिंती उर्दू के एहम शौरा में होता है शौरा वन बताया था शायर सिंगलर होता है शौरा प्लूरल होता है ठीक है 1917 इसवी में कॉंग्रेस में शामिल हुए और कैदो बंद की सावबतें बरदाश्ट की पैदो बंद यानि कभी जेल में रहे कभी नजर बंद रहे ठीक है सावबतें यानि के मुसीबतें परिशानिया ठीक इलहाबाद यूनिवरसिटी में अंग्रेजी के उस्ताद थे ठीक है अब आप देखिए बड़ी बात के उस्ताद तो थे ये अंग्रेजी के लेकिन शायरी शेरो शायरी उर्दू की करते थे है ना फिराग का कलाम इनसानी अजमत और दर्दमंदी के एहसास से भरा हुआ है उन्होंने इश्किया मौामलाद मौामलाद कैसे लिखते हैं ये थोड़ा मिटा हुआ है ये इसे लिखते हैं मौामलाद मीम आइन अलिफ मौा मीम मौाम लाम अलिफ लात का मौमलाद किसा साथ जिन्दे के देगर मसाइल को भी मौजू बनाया है यानि टॉपिक समझ कर इस पर शेर और शायरी की है ठीक है तो ये एक बड़ी बात होती है काईस उनकी जबान में घलावट और मिठास है उन्होंने इश्क के मौमलात को अक्सर बिल्कुल नए ढंग से पेश किया है और बाज नए मजामीन भी इस्तमाल किये है रुबाई में उन्होंने संस्कृत के सिंगार रस से इस्तफादा करते हुए माशू को एक नए और दिलकश घरेलू रंग में पेश किया है ठीक है तो यहां देखिए रुबाई वगरा यह जो है यो पोईट्री के एक पास्म है और दू वर्ल्ड में है ना एक नजम होता है एक घजल होती है रुबाई होती है ठीक है तो इसको बोलते है यो डेर्ट वर्य वैल और इन्होंने यह क्या किया है कि संस्क्रिट के वर्ड के मिक्सिंग से यानि बहुत दिलकश बना दिया है और घरेलू रंग दे दिया यानि कि ऐसा रखता है कि आपस की बाच चल लगी ठीक है वो इक खुशूरती के साथ अब कुछ देखते हैं कि कुछ काम देखते हैं नगमे साज गुलिस्तान घजलिस् सेरिस्तान शबनमिस्तान रूह काइनात गुल नगमा रूप और गुलबांग के नाम से कई शायरी मजमुए शाय होकर मकबूलियत हासल कर चुके हैं उन्हों ने आला दरजे की तनकीद भी लखी उनकी नसरी किताबों में अंधाजे और अर्दू के इश्किया शायरी ठीक नसरी बोलते हैं यह मैंने भी बताया थे ना कि नजम पॉल्टरी में क्या होता है पॉल्टरी के इलावा जो चीज़ होती है यानि के नजम रुबाई और यह सब पॉल्टरी को छोड़कर जो तहरीर होती है जो किताब में होता है उसे जैसे यह भी एक अब हम पढ़ एजसाथ से भी नौजा रहा अगàyा अगर guten ऐड्म में ऐस लगा दे हैना जैसे अलड़ होता है आवार्ड तो आवार्ड मतलब एजाजाद और आवार्ड मतलब एजाद एजाज ठीक है यह जो लिखा है एजाजाद यानि एवार्ड पेश पलड़ते हैं गाईज और देखते हैं कि क्या है अब हम बात करेंगे जिनों कि इसकी घजल जो लिखी है इस बुक में ठीक है तो चलिए हम द देखेंगे क्या है, सर में सौधा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, लेकिन इस तरके महबत का भरोसा भी नहीं, एक मुद्द से तिरी याद भी आईी नहमें, और हम भूल गए हों तुझे ऐसा भी नहीं, यूँ तो हंगा में उठाते नहीं दीवाना ए इश्क, मगर एदोस्त कुछ ऐसों का ठिकाना भी नहीं, दिल की गिंती ना यगानों में ना बेगानों में, लेकिन उस जल्वाए गहे नाज से उड़ता भी नहीं, आज गफलत भी इन आँखों में है पहले से सिवा, आज ही खात्र बीमार शकेबा भी नहीं, हम उसे मुह से बुरा तो नहीं कहते के फिरााएं, दोस्त Tेरा है मगर आद्मी अच्छा भी नहीं, और शार के नाम तो जानते हैं आप फिराओ और अरप्रि, ठीक है कुछ वर्ड्स मीनिंग देख लेते हैं गाइस, तो वर्ट मिनिम अगर हम बात करें तो यह सौदा यानि जनून या दीवानगी तमन्ना आरजू या खाहिश तरकन्ना यानि छोड़ना ठीक है और यह गाना बोलते हैं उस लब्स के असल माइन है जिसकी कोई नजीर ना हो यानि कि अन्प्रिसिडेंटिट वाहिद यानि वाहिद है ना लेकिन शायर ने यहां इसे बेगाना की जिद के तोर पर इस्तमाल किया है यानि बेगाना मतलब होता है अपना नहीं होना है ना गयर और यह गाना यानि अपना यह कहना का मतलब है बेगाना यानि गयर ठीक है जल्वाए गह, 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 जल्वाए मतलब गह, जल्वाए गह, जल्वाए जिसे सब्र हासिल हो या जिसे सब्र आजाए खातिर दिल रंजिश नाराजगी बेजा नामुनासिब बिलावजा बेसबब ठीक है और देखते हैं गाईज गोर करने वाली बात इसमें क्या लिखा है फिराग की घजल गोई मुनफरित आहंग और अंदाज रखती है ठीक है यान के बहुत डिफरेंट इनका यूनो मैथड है घजल कहने का है घजल गोई यानि के घजल लिखना या घजल कहना ठीक है या घजल पढ़ना ठीक तो काफी डिफरेंट है इनका मुनफरित मतलब होता है डिफरेंट फिराग के घजल में रिवायत का पास भी है यानि रिवायत जो के एक रीड चलिया रही है रिवायत चलिया रही टेडिशन चलिया रहा है उसका पास भी है यहाँ पास यानि पास का मतलब होता है यहाँ लहाज है यानि उसका यह केयर रखते हुए ये आ गजल को इनो ने लिखा वा है और वैसे भी हमारे यहां से हमारेसे हमारे एज से 100 साल पहले की कहानी है ठीक है और जिद्दत का इजहार भी है जिद्दत बोलते हैं जिद्दत मतलब होता है कुछ नया नया पन या नया ठीक है और गाइज यह पॉइंट फिराग के असलूब में सफाई और बेसाखतगी है जिसकी एक मिसाल ये घजल है है ना फराग के इस लूब में या निके जो उनका तोर तरीका है है ना उसमें किया सफाई है क्लियर बात बोलते हैं बेशाखतगी बेशाखती का मतलब है कि जब उन्होंने कहा होगा तो बिना you know making कि ये बिना उससे ठीक है एकदम जैसे ऐसा लगता है कि बिना बनावड के को खजल का खजय तहीत वीडियू को सब्सक्राइब कीजी जिसका दो नाम इर्दुबझ बिजीया और इन सबी वीडियो को जो हमारे चैनल पर हैं उन को उन तक पुछाई जिसको इसकी जरुद है चली मिलते हैं बैबाइ झाल झाल